हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे और आपकी बोर्ड परीक्षा की तैयारी भी अच्छे से चल रही होगी। तो हम आपके लिए 29 मार्च को होने वाले विज्ञान विषय के बोर्ड पेपर को लेकर आ गए हैं। उम्मीद करता हूं इस पेपर में से कई सारे प्रश्न आपको अपनी बोर्ड परीक्षा के पेपर में देखने को मिलेंगे। तो इन सभी प्रश्नों को आपको बहुत अच्छे से रट लेना है। इनमें से कई सारे प्रश्न आपके पेपर के अंदर बिल्कुल ऐसे के ऐसे ही छपेंगे। ठीक है, तो चलिए क्लास शुरू करते हैं। पहला है खंड ए के तहत टोटल 12 आपके बहुविकल्पीय प्रश्न दिए गए हैं। पहला प्रश्न है, पौधों के लिए भोजन बनाने वाला भाग क्या कहलाता है? तो वो कहलाता है पर्णफलक। क्या कहलाता है? पर्णफलक। दूसरा, पादप के मूल व्यास में वृद्धि का कारण क्या है? तो वो कौन सा हार्मोन है? साइटोकाइनिन। अगला, ऑक्सीजन क्रांति क्या है? तो ऑक्सीजन क्रांति है वो किससे संबंधित थी? तो नीलहरित शैवाल जैसे जीवों के द्वारा प्रकाश संश्लेषण में O2 को मुक्त होना, यानी नीलहरित शैवाल से संबंधित थी ऑक्सीजन क्रांति। क्वेश्चन नंबर 4, मार्बल को गर्म करने पर यह छूने और गैस को मुक्त करता है, वह गैस कौन सी है? तो मार्बल का सूत्र क्या होता है? CaCO3। तो कौन सी गैस होगी? CO2 gas. निम्न में से प्रबल क्षार कौन सा है? तो इनमें से जो प्रबल क्षार है वो है आपका पोटेशियम हाइड्रोक्साइड। अगला क्वेश्चन नंबर 6, पोटेशियम की परमाणु संख्या कितनी है? तो पोटेशियम की जो परमाणु संख्या है वो है 19। प्रश्न संख्या 7, वाहनों में पक्ष दृष्टि दर्पण के रूप में कौन सा दर्पण प्रयुक्त होता है? वह दर्पण कौन सा है? वो है आपका उत्तल दर्पण। क्वेश्चन नंबर 8, श्वेत रंग के पुनर्संयोजन प्रयोग में न्यूटन ने जिन रंगों के प्रकाश से श्वेत प्रकाश का बनना बताया था उनकी संख्या कितनी थी? वो आपको क्या बतानी है? संख्या बतानी है। वो संख्या कितनी थी? वो संख्या थी आपकी 7। कितनी थी? 7। अगला, एक माइक्रो ओम का मान होगा, तो एक माइक्रो ओम का मान कितना होता है? वो होता है टेन की पावर माइनस सिक्स ओम। प्रश्न संख्या 10, ऊर्जा का पारंपरिक स्रोत है, तो ऊर्जा का जो पारंपरिक स्रोत है वो है आपका कोयला। आगे प्रश्न संख्या 11, पारिस्थितिकी तंत्र के दो घटक कौन कौन से हैं? जैविक और अजैविक। अगला, भौम जल है क्या है? तो भौम जल है वर्षा का जल। क्या है? भौम जल का मतलब है वर्षा का जल। ठीक है, तो ये था आपका पहला प्रश्न जिसमें टोटल 12 आपके अबसदर दिए गए थे। आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या 2, जिसमें आपके टोटल 6 रिक्त स्थान, रिक्त स्थान आधारित प्रश्न दिए गए हैं। पहला प्रश्न है, क्रियात्मक समूह वाले कार्बनिक यौगिक, तो क्रियात्मक समूह वाले जो कार्बनिक यौगिक हैं वो क्या कहलाते हैं? वो कार्बनिक, कार्बनिक यौगिक ही कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? कार्बनिक यौगिक, या कह सकते हैं हम कार्बोक्सिलिक अम्ल कहलाते हैं। क्योंकि क्रियात्मक समूह वाले जो कार्बनिक यौगिक है वो कार्बनिक ही कहलाते हैं। तो यहाँ पर आ जाएगा कार्बनिक, ठीक है, या लिख सकते हैं कार्बोक्सिलिक अम्ल। ठीक है। दूसरा, किसी कोष में इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? टू एन स्क्वायर हो सकती है। अगला, वृषण शुक्राणुओं के साथ, यहाँ पर क्या है? वर्षण, वर्षण शुक्राणुओं के साथ साथ कौन सा हार्मोन उत्पन्न करता है? तो वो है आपका टेस्टोस्टेरोन। कौन सा हार्मोन है? टेस्टोस्टेरोन। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। खाली जगह का सामान्य सूत्र।
C N H two N O H है, यहाँ पर ये क्या है, C N H two N O H, तो ये किसका सूत्र है? ये है आपके एल्कोहल का सूत्र। एल्कोहल का सामान्य सूत्र होता है C N H two N O H. प्रश्न संख्या पांच, ओम का नियम किसी प्रतिरोध के सिरों के बीच विभवांतर उसमें प्रवाहित विद्युत धारा के खाली जगह होता है। क्या होता है? अनुक्रमानुपाती। क्या होता है? अनुक्रमानुपाती या कह लो समानुपाती होता है। ठीक है, V डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्या होता है? I, जबकि शर्त यह है कि प्रतिरोधक का ताप समान रहना चाहिए। अगला, विद्युतमय तार खाली जगह रंग का प्रयोग किया जाता है। तो जो विद्युतमय तार होते हैं वो लाल रंग के प्रयुक्त किए जाते हैं। कौन से रंग के? लाल रंग के। आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या तीन, जिसमें टोटल बारह आपके सामने अति लघु उत्तरात्मक प्रश्न दिए गए हैं। ठीक है, प्रश्न संख्या एक है, अपचन का एक औद्योगिक अनुप्रयोग बताइए। तो इसका उपयोग धातुओं के शोधन कार्य में किया जाता है। कहां पर? अपचन अभिक्रिया का उपयोग धातुओं के शोधन क्रिया में किया जाता है। दूसरा, लिटमस पत्र का रंग कैसा होता है और जब इसे अमोनियम हाइड्रोक्साइड के विलयन में डुबोया जाता है, ठीक है, लिटमस पत्र का रंग कैसा हो जाता है जब इसे अमोनियम हाइड्रोक्साइड के विलयन में डुबोया जाता है, तो लाल लिटमस पत्र कैसा हो जाता है? नीला हो जाता है। अगला, गहने बनाने के लिए प्लेटिनम, गोल्ड और सिल्वर का प्रयोग क्यों किया जाता है? क्योंकि सिल्वर और जो गोल्ड है वो चमकदार सतह होने के साथ साथ संक्षारण के प्रति कैसे होते हैं? उच्च प्रतिरोध होते हैं, इन पर आसानी से जंग नहीं लगता। एक तो इनकी सतह चमकदार होती है, दूसरा ये कैसे होते हैं? संक्षारण के प्रति उच्च प्रतिरोधी होते हैं, यानी इन पर आसानी से जंग नहीं लगता। क्वेश्चन नंबर चार, निम्न में से संतृप्त हाइड्रोकार्बन को चुनिए। संतृप्त का मतलब जहां पर कार्बन और कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड होता है, और इसका सूत्र क्या होता है? C N H two N plus two. ठीक है, तो इनमें से कौन कौन से हैं? देखो डबल और उसके साथ दो जुड़ा होना चाहिए। देखो चार का डबल आठ, आठ और दो दस, एक तो ये है, फिर छह का डबल बारह और दो चौदह ये है, तो ये दोनों हैं जो आपके संतृप्त हाइड्रोकार्बन है। अगला है ऑर्गन की इलेक्ट्रॉन संरचना। तो ऑर्गन की इलेक्ट्रॉन संरचना क्या होगी? दो, आठ और आठ, के, एल और एम। कितने नंबर पे आता है? अट्ठारह नंबर पे। अगला, प्रकाशानुवर्तन को परिभाषित कीजिए। तो प्रकाश के प्रति अनुक्रिया में पौधे के भाग की गति, प्रकाश के प्रति अनुक्रिया में पौधों के भाग की गति, यानी प्रकाश की तरफ पौधों के भाग की जो गति है वही कहलाती है प्रकाशानुवर्तन गति। किन कारकों के कारण पुष्पों में परागण होता है? तो पुष्पों में जो परागण है वो कीट जैसे मधुमक्खियां और तितलियां, चिड़िया, वायु और जल, इनके माध्यम से क्या होता है? परागण की क्रिया होती है। अगला, प्रतिरोधों को श्रेणी क्रम में संयोजित करने पर कौन कौन सी भौतिक राशि सभी प्रतिरोधकों के लिए समान होती है? तो प्रतिरोधों को अगर हम श्रेणी क्रम में संयोजित कर दे तो सभी प्रतिरोधों के अंदर जो विद्युत धारा है, विद्युत धारा आई का मान सभी प्रतिरोधकों में समान होगा।
अगला, एक परिनालिका में विद्युत धारा की दिशा बदल जाती है तो ध्रुवों की स्थिति भी बदलेगी, तो हाँ ध्रुवों की स्थिति भी बदल जाएगी, क्योंकि अगर हम धारा की दिशा बदल देंगे तो उत्तरी ध्रुव दक्षिणी ध्रुव हो जाएगा और दक्षिणी ध्रुव उत्तरी ध्रुव हो जाएगा। प्रश्न संख्या दस, किसी विद्युत जनित्र टरबाइन की आवश्यक चाल को बनाए रखने के लिए पवन चक्की को चलाने के लिए पवन की निम्नतम चाल क्या होनी चाहिए? तो वो होनी चाहिए आपकी पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा होनी चाहिए। अगला, किसी जैव मंडल के दो जैव अवयवों की सूची बनाएं। तो दो जैव अवयव कौन कौन से हैं? एक तो है आपके पादप और दूसरा है आपके अपघटक। अपघटक में कौन कौन से आ गए? अपघटक के अंदर आपके बैक्टीरिया और आगे जीवाणु, बैक्टीरिया और कवक, सॉरी बैक्टीरिया और कवक। प्रश्न संख्या बारह, किसी विद्युत धारावाही सीधे चालक के चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र की क्षेत्र रेखाओं को निरूपित करने का पैटर्न क्या है? तो किसी विद्युत धारावाही सीधे चालक ता, तार के चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र को निरूपित करने का जो पैटर्न है वो है सकेंद्रीय वृत्त। क्या है? सकेंद्रीय वृत्त के जरिए हम किसी चालक तार के चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र को प्रदर्शित कर सकते हैं। तो ये था आपका खंड ए, जिसके अंदर टोटल बारह आपके अवसद, छह रिक्त स्थान और टोटल बारह आपके अति लघु उत्तरात्मक प्रश्न पूछे गए थे। आगे बढ़ते हैं लघु उत्तरात्मक प्रश्न। ठीक है, इन सभी के जो भी उत्तर हैं मैं आपको Telegram चैनल पर इसके pdf डाल दूंगा, वहां जाकर हम सभी के pdf आराम से देख सकते हैं। ठीक है, सभी के आंसर आपको वहां पर मिल जाएंगे। प्रश्न संख्या चार है, समझाइए कि क्यों सोडियम हाइड्रोक्साइड विलयन को एल्यूमिनियम के पात्रों में नहीं रखा जाता है। संलग्न अभिक्रिया के लिए रासायनिक समीकरण भी आपको लिखना है। दूसरा, साबुन की रासायनिक प्रकृति कैसी होती है, उदाहरण देकर आपको स्पष्ट भी करना है। अगला क्या होता है जब, पहला प्रश्न है, एथिल एथेनॉइड तथा सोडियम हाइड्रोक्साइड विलयनों के मिश्रण को जल उष्मक में 330 केल्विन ताप पर गर्म किया जाता है। और दूसरा है जब एथेनॉइक अम्ल सोडियम हाइड्रोक्साइड से अभिक्रिया करता है, तो आपको बताना है कि ऐसी स्थिति में क्या होता है। प्रश्न संख्या सात, तत्व Mg मैग्नीशियम आवर्त सारणी के द्वितीय समूह में है, यदि Mg का तुल्यांकी भार बारह है तो तत्व का परमाणु भार आपको क्या करना है, ज्ञात करना है। प्रश्न संख्या आठ, रक्त क्या है और मनुष्य में श्वेत रक्त कणों की संख्या कितनी होती है वो लिखनी है। ठीक है, रक्त क्या है और मनुष्य के अंदर डब्ल्यूबीसी की संख्या कितनी होती है वो आपको बताना है। तो वो कितनी होती है, पैंतालीस सौ से लेकर आपके लगभग ग्यारह हजार, ठीक है, पर एमएल रक्त के अंदर डब्ल्यूबीसी की संख्या होती है। और रक्त क्या है, रक्त एक प्रकार का तरल संयोजी ऊतक होता है। ठीक है, अगला, वर्षा होने के समय मक्का के परागण क्रिया में क्या क्या प्रभाव पड़ सकता है ये आपको बताना है। प्रश्न संख्या दस, समझाइए कि क्यों परागण निषेचन के बिना हो सकता है परंतु निषेचन परागण के बिना नहीं हो सकता, इसका आपको क्या बताना है, कारण बताना है।
प्रश्न संख्या ग्यारह, क्या होता है जब प्रकाश की किरण कांच से होकर गमन करती है? क्या होता है जब प्रकाश की किरण कांच से होकर गमन करती है? प्रश्न संख्या बारह, प्रतिरोधकता की परिभाषा और इसका एसआई मात्रक लिखना है और क्या ताप के साथ इसके मान में परिवर्तन होता है अथवा नहीं होता, यह भी आपको बताना है। प्रश्न संख्या तेरह, एक विद्युत बल्ब को 220 वोल्ट सप्लाई लाइन से जोड़ा जाता है और 0.50 एम्पियर की विद्युत धारा उसमें से प्रवाहित होती है, तो बल्ब की शक्ति की गणना करनी है। सिंपल है, P equal to V upon I, P equal to V I, ठीक है, P equal to V I होता है। बस आपको शक्ति की क्या करनी है, गणना करनी है। प्रश्न संख्या चौदह, परिनालिका तथा दंड चुंबक के द्वारा स्थापित चुंबकीय क्षेत्रों की आपको तुलना करनी है कि परिनालिका के द्वारा चुंबकीय क्षेत्र कैसे उत्पन्न किया जाता है और दंड चुंबक के द्वारा चुंबकीय क्षेत्र कैसे उत्पन्न होता है। प्रश्न संख्या पंद्रह, किसी तार की प्रति मीटर लंबाई का प्रतिरोध दस ओम है, यदि इस तार के पदार्थ की प्रतिरोधकता पचास गुना दस की घात माइनस आठ ओम मीटर है तो इसके अनुप्रस्थ काट का आपको क्षेत्रफल ज्ञात करना है। ठीक है, अगला, नाभिकीय रिएक्टर का सिद्धांत समझाना है, नाभिकीय रिएक्टर का सिद्धांत। आगे बढ़ते हैं खंड स, दीर्घ उत्तरात्मक प्रश्न। प्रश्न संख्या सत्रह, पहला प्रश्न है वियोजन अभिक्रिया क्या है। दूसरा है क्या होता है जब सिल्वर क्लोराइड को कुछ समय के लिए सूर्य के प्रकाश में रखते हैं। और तीसरा, सिल्वर क्लोराइड को सूर्य के प्रकाश में रखने पर होने वाली अभिक्रिया के लिए आपको समीकरण लिखना है। ठीक है, प्रश्न संख्या अठारह, गुरुत्वानुवर्तन गति और स्पर्शानुवर्तन गति में एक अंतर बताना है। ऑक्सिन और साइटोकाइनिन में क्या अंतर है और प्रेरक और संवेदी तंत्रिका में क्या अंतर है। ठीक है, प्रश्न संख्या उन्नीस, प्राकृतिक चयन और जाति उद्भव जैव विकास को प्रेरित करते हैं, इस कथन की आपको पुष्टि करनी है कि प्राकृतिक चयन और जाति उद्भव दोनों जैव विकास को कैसे प्रेरित करते हैं। प्रश्न संख्या बीस, दृष्टि दोष क्या होते हैं, ये कितने प्रकार के होते हैं और इनका निवारण कैसे किया जाता है। खंड द, प्रश्न संख्या इक्कीस, केवल जलीय विलयनों से ही विद्युत धारा प्रवाहित होती है, ऐसा क्यों होता है? दूसरा, अम्लों के तनुकरण पर हाइड्रोनियम आयनों की सांद्रता किस प्रकार परिवर्तित होती है? तीसरा, सांद्रित विलयनों अथवा तनुकृत विलयनों में किसका पीएच मान अधिक होगा? और चौथा, आप क्या अवलोकन करोगे जब तनु HCl को Na2CO3 के अंदर मिलाया जाएगा और जब तनु HCl को एक परख नली में रखे जिंक पर डाला जाएगा, उस समय क्या होगा, ये आपको बताना है। अगला, रासायनिक सूत्रों का मिलान करना है। Plaster of Paris CaSO4 half H two O, gypsum CaSO4 two H two O, विरंजक चूर्ण CaOCl2, बुझा हुआ चूना CaOH2। ठीक है, निम्नलिखित के लिए संतुलित समीकरण दीजिए। बुझे हुए चूने से क्लोरीन गैस को गुजारा जाता है, तो देखो अभिक्रिया क्या होगी, CaOH2, इससे क्लोरीन गैस को गुजारा जाता है तो क्या होगा, CaOCl2 plus आपका क्या बनेगा, H2O। ठीक है, CaOH2 ये क्या है, ये आपका शुष्क बुझा हुआ चूना है, ये क्लोरीन गैस है और ये आपका विरंजक चूर्ण है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या बाईस, मानव के वक्रक की आंतरिक संरचना का आपको नामांकित चित्र बनाना है। अथवा में है मनुष्य में पाचन की क्रिया का आपको विवरण देना है।
प्रश्न संख्या तेईस है, अवतल दर्पण गोलीय दर्पण के लिए सूत्र one upon F equal to one upon V plus one upon U का निगमन करना है कि सूत्र का उत्पत्ति कैसे होती है। ठीक है, अथवा में है, एक अवतल दर्पण का उदाहरण देकर सिद्ध कीजिए कि गोलीय दर्पण की फोकस दूरी दर्पण की वक्रता त्रिज्या के क्या होती है, आधी होती है। ठीक है दोस्तों, तो ये था आपका विज्ञान विषय का पेपर। उम्मीद करता हूं इस पेपर में से कई सारे प्रश्न कल आपको अपनी बोर्ड परीक्षा के पेपर में देखने को मिलेंगे। इस पूरे पेपर की जो आंसर की है मैं Telegram चैनल पर अपलोड कर दूंगा, वहां जाकर आप पूरे पेपर के आंसर की को आराम से देख सकते हैं। क्लास देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और मेहनत पसंद आई है तो फिर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर ठोक दे। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।